Hello students, welcome back. जैसा आप लोगों को पता है Underwriting of shares हम लोग चैप्टर कर रहे हैं। इस चैप्टर का थोड़ा सा पार्ट मैंने आप लोग को पहले वीडियोस में बताया था, इसमें और भी बताने वाला हूँ। जैसे आप लोग आपकी स्क्रीन पे देख सकते हो, नया टर्म है फर्म अंडरराइटर, ठीक है। तो फर्म अंडरराइटर, अब फर्म अंडरराइटर क्या होता है, ये कंसेप्ट क्या है फर्म अंडरराइटर का। और देखो आपको पता होगा कि मैंने यहाँ पर दो पार्ट किया हुआ है फर्म अंडरराइटर के अंदर, यहाँ पर दो पार्ट मैंने करके रखा हुआ है, ठीक है। फर्म Underwriting होता क्या है, देखो हम लोग ने इसके पहले सम सॉल्व किए थे, ठीक है। हाँ, इसका हम लोग ने जब सम सॉल्व किए थे तो बेसिक आइडिया क्या था, एक कंपनी होती है, उस कंपनी को अपने शेयर्स पब्लिक को देने होते हैं, बट उसे ये डर लगता है कि पब्लिक के शेयर्स खरीदेगी या नहीं खरीदेगी, तो इसीलिए वो लोग अंडरराइटर को अपॉइंट करते थे, ठीक है। अब अंडरराइटर का काम क्या होता था, अंडरराइटर आता था, कंपनी के पास से शेयर्स लेता था, वो शेयर्स पे अपने मार्क्स लगा के पब्लिक को दे देता था, और जब पब्लिक वही शेयर्स लेके जाती थी कंपनी के पास तो उसे हम लोग मार्क्ड एप्लीकेशंस बोलते थे, ठीक है। तो जब ऐसा होता था और अगर सपोज जितना लाइबिलिटी था अंडरराइटर का, फॉर एग्जांपल एक अंडरराइटर है, उसने कंपनी को बोला था कि आपके पास एक लाख शेयर्स है, सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स मैं अंडरराइट करता हूँ, लेकिन जब वो काम करने गया तो सिर्फ पचास हज़ार ही कर पाया, दस हज़ार नहीं कर पाता था। तो जो दस हज़ार बच जाते थे ना, वो शेयर्स अंडरराइटर को खुद खरीदने पड़ते थे, ठीक है। लेकिन जब वो खरीदता था ना तो बाय फोर्स खरीदता था, बाय चॉइस नहीं, ठीक है। वो जानबूझकर नहीं खरीदता था, उसको ज़बरदस्ती वो शेयर्स खरीदने पड़ते थे, ठीक है। ऐसे ही लाइबिलिटी को हम लोग बोलते थे कंडीशनल लाइबिलिटी। क्या बोलते थे? कंडीशनल लाइबिलिटी, जी हाँ। अब उसमें क्या होता था, ये जो कंडीशनल लाइबिलिटी होती है ना, ये depends upon the happening of an event, ठीक है। कंडीशनल लाइबिलिटी, उसने क्यों शेयर्स खरीदे या खरीदेगा, अगर पब्लिक ने सब्सक्राइब नहीं किए तो मैं शेयर्स खरीदूंगा, इसको कंडीशनल लाइबिलिटी बोलते थे, ठीक है। अब Firm Underwriting में क्या होता है पता है क्या? Firm Underwriting में ये होता है, जो अंडरराइटर होता है ना, वो खुद ही कंपनी के पास जाता है और खुद कंपनी के पास जाके है ना उन्हें ये बोल देता है कि भैया मुझे आपकी कंपनी के कुछ शेयर्स चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ले लेते हैं, दस हज़ार शेयर्स मेरे को खरीदने हैं, उसने बोल दिया अंडरराइटर, सपोज हमारा अंडरराइटर ए है, ए ने क्या बोला कंपनी को, उसने कंपनी को देखा, कंपनी की स्टडी की हुई, उसको लग रहा है कि कंपनी के प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हैं, तो वो सामने से ही बोल रहा है कि देखो मैं Underwriting तो कर रहा हूँ आपका और मैं करूँगा भी, लेकिन मुझे खुद को भी दस हज़ार शेयर्स चाहिए, ठीक है। और ये जो वो कर रहा है वो ये बाई चॉइस कर रहा है, बाई फोर्स नहीं, ठीक है। अब सपोज जैसे उसने बोला उसको दस हज़ार शेयर्स चाहिए, सपोज उसकी ग्रॉस लाइबिलिटी थी साठ हज़ार, ठीक है, साठ हज़ार शेयर्स उसको बेचने थे, साठ में से दस तो वही ले रहा है, इसका मतलब उसको पब्लिक को कितना कन्विंस करना है लेने के लिए, पचास। सपोज वो खाली है ना तीस हज़ार ही बेच पाया है पब्लिक को, तो बच कितना गया, बीस हज़ार। अब मुझे बताओ ये जो बीस हज़ार शेयर्स है ये कौन लेगा? ये ए को ही लेना पड़ेगा, अंडरराइटर को ही खरीदना पड़ेगा। लेकिन ये जो बीस हज़ार शेयर्स वो खरीद रहा है ना, ये बाय फोर्स खरीद रहा है, बाय चॉइस नहीं, ये उसको खरीदना नहीं था, नहीं बेच पाया इसलिए खरीद रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब उसकी टोटल लाइबिलिटी कितनी हुई, ये दस हज़ार शेयर्स भी उसको खरीदना है तो उसको दस हज़ार के पैसे भी उसको कंपनी को देने, और ये बीस हज़ार शेयर्स भी उसने खरीद लिए तो इसके भी पैसे उसको कंपनी को देने, तो टोटल लाइबिलिटी कितनी हो गई उसकी, थर्टी, ठीक है। इसमें से कंडीशनल कितनी है, ट्वेंटी थाउजेंड कंडीशनल लाइबिलिटी है, ठीक है, और टोटल लाइबिलिटी कितनी है, थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो Firm Underwriting का मतलब समझ में आया। Firm Underwriting में होता क्या है कि जो अंडरराइटर है वो कंपनी के साथ एक अग्रीमेंट में एंटर करता है और बोलता है कि मेरे को आपके कंपनी के शेयर्स खुद ही खरीदना मैं चाहता हूँ, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Firm Underwriting. अब इसका ट्रीटमेंट करना कैसे है, अब इसका ना सम को हम लोग दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारी मर्जी नहीं है, क्वेश्चन में बोला रहेगा करना कैसे। वैसे अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है ना तो हम लोग ये वाला पार्ट यूज़ करते हैं। देखो क्वेश्चन में ना ये सेंटेंस, इस सेंटेंस को ध्यान रखो, क्वेश्चन में बोला रहेगा when benefit is given to और the credit is given to the individual underwriter. जब ऐसा बोला रहेगा ना तो हम लोग जो Firm Underwriting का जो शेयर्स है ना उसको मार्क्ड एप्लीकेशन की तरह ट्रीट करेंगे। मार्क्ड एप्लीकेशन में हम लोग क्या करते थे, ग्रॉस लाइबिलिटी में से माइनस कर देते थे, राइट। तो इसका भी ये जो Firm Underwriting है ना उसको भी सेम हम लोग क्या करेंगे, ग्रॉस लाइबिलिटी में से माइनस कर देंगे Firm Underwriting को। अगर ये when benefit is given to the और credit is given to the individual underwriter बोला है तो सपोज सम में बोला है benefit is not given to the individual underwriters, तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा पता है, ये जो Firm Underwriting के शेयर्स दिए होंगे ना उसको अनमार्क्ड एप्लीकेशन की तरह ट्रीट करना पड़ेगा, अनमार्क्ड एप्लीकेशन। और मुझे बताओ अनमार्क्ड एप्लीकेशन के साथ हम लोग क्या करते थे, करेक्ट रेशियो में डिवाइड कर देते थे, वो भी कौन सा रेशियो, ग्रॉस लाइबिलिटी का रेशियो, ठीक है। तो अभी ना देखो हम लोग सम करेंगे, सम करेंगे तो सम को रीड करेंगे, क्वेश्चन में देखेंगे कि हमको Firm Underwriting में ये वाला पार्ट करना है या ये वाला पार्ट करना है, ये क्वेश्चन को रीड करने के बाद ही पता चलेगा, ठीक है। तो आप लोग को Firm Underwriting का मतलब एक बार मैं फिर से बता दूं, Firm Underwriting का मतलब ये होता है कि अंडरराइटर खुद अपनी मर्जी से कुछ कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहता है, by choice and not by force, okay. तो चलिए एक एग्जाम्पल में जाते हैं, एग्जाम्पल में जाएंगे तो ज़्यादा बेटर आइडिया है कि करना क्या है, ठीक है। ये देखो ये क्वेश्चन है, इसमें बोला है a company issued one lakh fifty thousand shares of ten each at a premium of ten, ठीक है। इसका फिलहाल हम लोग को कुछ लेना देना नहीं है, आप लोग को क्या ध्यान में रखना है, मेन क्या है ये डेढ़ लाख, ठीक है। The entire issue was underwritten as follows, X का नब्बे हज़ार, वाई का thirty seven thousand five hundred, Z का twenty two thousand five hundred. देखो बाजू में दिया Firm Underwriting, एक्स ने क्या बोला, एक्स को कितने शेयर्स चाहिए ही चाहिए, वो खुद खरीदेगा, कितने शेयर्स खुद खरीदेगा, बारह हज़ार तो वो खरीदेगा ही खरीदेगा। वाई ने बोला मेरे को साढ़े चार हज़ार चाहिए ही चाहिए, और इसने बोला मुझे पंद्रह हज़ार शेयर्स चाहिए ही चाहिए। जो बारह, साढ़े चार और पंद्रह हज़ार है ना, ये शेयर्स लोग बाय चॉइस खरीद रहे, ठीक है, खुद ही खरीदने का मन कर रहा है उनको, हो सकता है उनको कंपनी में भरोसा हो, उनको लग रहा हो कि कंपनी अच्छी है, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सब में जाएंगे हम लोग, नाम दे देते हैं, नाम क्या दिया है एक्स वाई जेड, तो मैं भी नाम दे देता हूँ एक्स वाई जेड, और यहाँ डाल देता हूँ टोटल, ठीक है। अब देखो उनकी ग्रॉस लाइबिलिटी उन लोग ने कितनी दी है क्वेश्चन में, नब्बे हज़ार, थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसके बाद बाईस हज़ार पाँच सौ, बराबर। चेक कर लो, देखो नब्बे, thirty seven thousand five hundred, twenty two thousand five hundred. Firm underwriting का फिलहाल कुछ नहीं करना है। देखो Firm Underwriting आए या नहीं आए, सम को नॉर्मली सॉल्व करो जैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं ये Firm Underwriting का क्या करना है। आगे बोला है total subscription received by the company, ठीक है, एक्सक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग मतलब ये जो नंबर आ रहा है ना इसमें Firm Underwriting नहीं है, इसमें Firm Underwriting नहीं है, अच्छी बात है। और आगे बोला and marked applications were twenty two thousand, ठीक है। अब देखो ये जो ट्वेंटी टू थाउजेंड है ना, इसमें दो चीज़ नहीं है, ना तो Firm Underwriting है और ना ही मार्क्ड एप्लीकेशन है। अगर Firm Underwriting भी नहीं है, मार्क्ड एप्लीकेशन भी नहीं है, तो ये एप्लीकेशन है किसके? ये जनरल पब्लिक के, ये जनरल पब्लिक के, जो पब्लिक ने डायरेक्टली गई होगी उसके पास। तो ये हमारा अनमार्क्ड एप्लीकेशन है, अनमार्क्ड एप्लीकेशन है। इसको पता है ना कहाँ यूज़ करते हैं, ये सोल्यूशन में बहुत नीचे आने वाला है, ठीक है। तो उसको बाद में देखते हैं। आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, the marked application excluding firm underwriting. Excluding मतलब इन नंबर के अंदर Firm Underwriting जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अच्छा इसका मैं टोटल बता दूं, टोटल कितना आता है इसका, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, बराबर, ओके। अब नंबर ले लेते हैं, इसका कितना था पंद्रह हज़ार, दूसरे का कितना था तीस हज़ार, तीसरे का कितना था साढ़े सात हज़ार। टोटल करने पे कितना आ रहा है फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। इसका क्या करना है आप लोग को, तीनों को टोटल करके यहाँ पर लिख देना है। अब माइनस करेंगे तो माइनस करने पे कितना आएगा, इसको माइनस करेंगे तो सेवेंटी फाइव, इसको माइनस करेंगे तो साढ़े सात हज़ार, इसको माइनस करेंगे तो पंद्रह हज़ार। इन सब का टोटल करें तो कितना आ रहा है नाइन्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मतलब इतने शेयर्स नहीं बेच पाए। कौन? X Y Z. X Y Z कौन है? अंडर राइटर है, ठीक है, ओके। अब अनमार्क्ड एप्लीकेशन का क्रेडिट भी तो इनको दे देते हैं, ठीक है। अनमार्क्ड मतलब जो डायरेक्टली पब्लिक आ गई ना, तो उतनी इनकी लाइबिलिटी अपने आप कम हो जाती है। देखो क्यों माइनस करते हैं अनमार्क्ड एप्लीकेशन, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। देखो मार्क्ड एप्लीकेशन मैंने दिया था इन लोगों को, एक्स वाई जेड को दिया है बेचने के लिए, ये लोग बेच के आए, ठीक है। अब बेच कर ये लोग कितना नहीं बेच पाए, पचहत्तर हज़ार नहीं बेच पाए, साढ़े सात हज़ार नहीं बेच पाए, पंद्रह हज़ार नहीं बेच पाए, ठीक है। लेकिन जो नॉर्मल पब्लिक भी आ गई है ना, तो उनका बेनिफिट मैं इनको क्यों दे देता हूँ, अगर मैं नहीं दूंगा तो ओवर सब्सक्रिप्शन हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, जो हम लोग नहीं अफोर्ड कर सकते, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, अनमार्क्ड एप्लीकेशन भी इन्हीं में से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, जो कि अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितना दिया हुआ था क्वेश्चन में, बाईस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो है ना, अब इन लोग को उतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो तो डायरेक्ट अपने आप ही इतनी पब्लिक आ गई और शेयर्स ले लेगी, तो इनका भी इतना लाइबिलिटी कम कर देते हैं। कौन से रेशियो में, रेशियो रहेगा हम लोग का ये जो ऊपर दिया ना, यही अमाउंट के अंदर हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व कैसे करेंगे, मैं एक एग्जांपल यहाँ पर बता देता हूँ। बाईस हज़ार पाँच सौ इंटू ग्रॉस लाइबिलिटी का रेशियो क्योंकि नहीं है, into ninety thousand divide by one lakh fifty, तो हम लोग को आंसर मिल जाएगा। साइमल्टेनियसली दूसरे का करने के लिए क्या करेंगे पता है कि आप बाईस हज़ार पाँच सौ इंटू इस बार क्या करेंगे thirty seven thousand five hundred upon one lakh fifty thousand. ऐसा करते करते हम लोग को सबका आंसर आ जाएगा। तो देखो अगर तुम लोग सॉल्व करोगे तो पहले वाले का आंसर आ रहा है तेरह हज़ार पाँच सौ, दूसरे का आंसर आ रहा है फाइव सिक्स टू फाइव, उसके बाद आंसर आ रहा है थ्री थ्री सेवन फाइव। इन सबको माइनस करने के बाद हम लोग को बैलेंस मिल जाएगा कि कितना कितना बच रहा है, ठीक है। यहाँ पर आ रहा है पचहत्तर हज़ार, अगर इसको माइनस करेंगे तो, इसको इससे माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, बच रहा है sixty one thousand five hundred. इसको इससे माइनस करेंगे तो बच रहा है वन एट सेवन फाइव। इसको इससे माइनस कर रहे हैं तो बच रहा है one one six two five, six two five. अब देखो नॉर्मल सम होता ना, किसी का भी नेगेटिव नहीं आया, बहुत अच्छी बात है। नेगेटिव आ जाता तो टेंशन होता था ना, नेगेटिव आता तो क्या करते हैं हम लोग, क्रेडिट बांट देते ना। अगर इन तीनों में से किसी का एक का भी क्रेडिट आ जाता, माइनस में आता, तो हम लोग उसका क्रेडिट जो है तो दूसरे में बांट देते ताकि उनकी लाइबिलिटी और भी कम हो जाए। वैसे तो आया नहीं, ठीक है। तो अब यहाँ तक सम खत्म नहीं हुआ। अब एक और एक चीज़ सम में रीड करना पड़ेगा। सम में वो चीज़ था जो हम लोग सोच रहे थे। देखो आगे रीड करता हूँ, आगे बोला commission is payable to underwriters at five percent of the issue price. Commission का हमारे इस वर्किंग नोट से कोई लेना देना नहीं है, वो आगे की वर्किंग नोट में आएगा, ठीक है, तब देखेंगे। द, देखो ये हमारे मतलब का है। The underwriting contract provides that credit for unmarked application should be given to underwriters in the proportion to shares underwritten, ठीक है। ये कौन सा पार्ट था पता है, वो जो अनमार्क्ड एप्लीकेशन मैंने बांटा ना, ये जो अनमार्क्ड एप्लीकेशन है ये, इसको बांटा ना ग्रॉस लाइबिलिटी के रेशियो में, वो लोग उसी की बात कर रहे थे, वो लोग नहीं भी बोलते तो भी हम लोग यही करते, ठीक है। तो अभी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन में आगे क्या बोला है, देखो आगे और भी कुछ बोला है, एंड यहाँ से बोला and benefit of the firm underwriting. Firm underwriting है ना, उसका बेनिफिट देना है to be given to individual. देखो जब देना है ना तो हम लोग क्या करते हैं, मार्क्ड एप्लीकेशन, मार्क्ड एप्लीकेशन की तरह काम करना है। मुझे बताओ मार्क्ड एप्लीकेशन हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं ना, तो मैं यहाँ पर आता हूँ, लेस कर देता हूँ Firm Underwriting. Firm Underwriting को मार्क्ड एप्लीकेशन की तरह लेने के लिए बोला है, तो Firm Underwriting को हम लोग माइनस कर देते हैं, ठीक है। Firm Underwriting किसका कितना कितना था बताओ, चलो जल्दी जल्दी क्वेश्चन में देख के बताओ। देखो पहले हल्का था बारह, साढ़े चार और पंद्रह, तो मैं लिख देता हूँ बारह, साढ़े चार और पंद्रह, इन सबको प्लस करने पे कितना हो रहा था, इकतीस हज़ार पाँच सौ। फिर क्या करेंगे, इसको इससे माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसको इससे माइनस करें, माइनस में आंसर आ रहा है, माइनस में आंसर आ रहा है two six two five, two six two five. फिर उसके बाद आंसर आ रहा है थ्री थ्री सेवन फाइव, माइनस में आ रहा है इसका भी। इन सबका टोटल कर रहे हैं तो टोटल आ रहा है forty three thousand five hundred. ये माइनस में है ना, तो ये पॉजिटिव है, इसमें से माइनस करके ये बच गया। अब करना क्या है, अच्छा मुझे बताओ, ये जो आई है ना, ये अभी लाइबिलिटी नहीं है बिकॉज इनका नेगेटिव आ रहा है ना, नेगेटिव को क्या करना पड़ेगा, पॉजिटिव करना पड़ेगा, पॉजिटिव करना पड़ेगा। दो का नेगेटिव आ रहा है, दोनों ने अच्छा अच्छा काम कर दिया है, तो क्या करेंगे, इसका जो क्रेडिट है उसका बेनिफिट हम लोग किसको देंगे, ये एक्स को दे देंगे, इसकी लाइबिलिटी कम कर देंगे। देखो वाई को और जेड के पास है ना लोग ज़्यादा है, शेयर्स कम है, एप्लीकेशंस कम है, तो हम लोग क्या करेंगे, इन लोग को उसकी चीज़ें दे देंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर क्या लिखते थे, ये बैलेंस है पहले तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Credit of Y and Z adjusted, किसके सामने एडजस्ट कर रहे हैं, एडजस्टेड कितना एडजस्ट कर रहे हैं, इन दोनों को, इन दोनों को प्लस करेंगे तो आ रहा है सिक्स थाउजेंड, तो मतलब एडजस्ट करके कितना बच रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। ये हो गया नील, ये भी हो गया नील, ठीक है, नील हो गया। इसे मैं हटा देता हूँ, ये खाली वर्किंग नोट का पार्ट था अपना। ओके, अब ये जो आंसर आया है ये क्या है, ये हमारी लाइबिलिटी है, ये हमारी लाइबिलिटी है। ये हमारी कौन सी लाइबिलिटी बता सकते हो, ये कंडीशनल लाइबिलिटी है। कंडीशनल लाइबिलिटी मतलब ज़बरदस्ती खरीदना पड़ेगा, एक्स को ज़बरदस्ती forty three thousand five hundred shares खरीदना ही पड़ेगा। वाई और जेड के साथ ऐसी कोई ज़बरदस्ती होने वाली नहीं है, बिकॉज उन्होंने अपना काम सही से कर लिया है, उनको जितना शेयर्स दिया था उतने शेयर्स वो लोग पूरी तरीके से बेचने में सक्षम थे। अब ये मत देखना कि ऊपर क्या एंट्रीज थी ये थी, हमने कैलकुलेशन की, कैलकुलेशन के हिसाब से वाई एंड जेड को कोई भी शेयर ज़बरदस्ती खरीदने की ज़रूरत नहीं है, तो उनकी लाइबिलिटी जीरो है। और जो एक्स है इसकी लाइबिलिटी forty three thousand five hundred है। लेकिन मुझे बताओ टोटल लाइबिलिटी, हमको टोटल लाइबिलिटी भी तो कैलकुलेट करना पड़ेगा। टोटल लाइबिलिटी क्या होता है कि भैया उनको टोटल कितने शेयर्स खरीदने हैं, वो कैसे पता चलेगा टोटल शेयर्स कितने खरीदने हैं। ये फोर्टी थ्री तो उसको ज़बरदस्ती खरीदना है, ये था ना ये Firm Underwriting जो वो खुद खरीदने वाला था, है ना, इसके भी तो पैसे उससे लेने हैं। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, add firm underwriting, firm underwriting ये कितना शेयर्स खरीदने वाला था, बारह हज़ार खरीदने वाला था, ये साढ़े चार खरीदने वाला था, ये पंद्रह हज़ार खरीदने वाला था। तो इनकी लाइबिलिटी है ना, देखो इसकी पंद्रह हज़ार आ रही है, इसकी साढ़े चार हज़ार आ रही है, वही है जो लोग खुद से खरीदने वाले थे ना, इनको यही शेयर्स खरीदना है, एक्स्ट्रा शेयर्स खरीदने की जरूरत ही नहीं है, तो इनका टेंशन खत्म। लेकिन ये भाई साहब को है ना, ये शेयर जो खुद का आता था बारह हज़ार, ये तो खरीदना ही है, प्लस ज़बरदस्ती forty three thousand five hundred उसको बाय चॉइस नहीं बाय फोर्स खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसकी टोटल लाइबिलिटी कितनी हो जाती है, उसकी टोटल लाइबिलिटी जो होती है fifty five thousand five hundred, fifty five thousand five hundred. तुम लोग चाहो तो ऐसे भी टोटल कर सकते हो, मैंने किया नहीं है, ठीक है। तो उसकी देखो टोटल लाइबिलिटी मिल गई, ठीक है। अब देखो रट्टा मत मारना, तुम लोग ये मत सोचना कि Firm Underwriting जो लेस होता है वही ऐड होगा हमेशा, ऐसा रट्टा मत मारना, गलती हो जाएगी, हमेशा ऐसा नहीं होता है, एट्टी परसेंट केसेस में होता है, हमेशा नहीं होगा, ये बात दिमाग में अच्छे से बिठा लो, ठीक है। और ये रट्टा मत मारना कि पहले लेस करते फिर ऐड करते, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ। ये जो ये जो बैलेंस आया ना forty three thousand five hundred, मैं मानता हूँ यहाँ पर अपना सम खत्म हो जाना चाहिए था, यही फाइनल आंसर है हमारा, लेकिन ये कंडीशनल लाइबिलिटी है और हमको ये भी तो बताना है उनकी टोटल लाइबिलिटी कितनी है, कि टोटल कितने शेयर्स खरीदने हैं उसको। तो ये forty three thousand five hundred वो शेयर्स है जो उसको ज़बरदस्ती खरीदने हैं। इसमें मैंने Firm Underwriting इसलिए ऐड किया ताकि मैं उसकी टोटल लाइबिलिटी निकाल सकूँ, ठीक है। टोटल लाइबिलिटी निकालने के लिए कि उसको भैया ये शेयर्स भी खरीदने हैं, ये शेयर्स भी खरीदने हैं, तो टोटल कितना खरीदना है फिफ्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और इन लोग को सिर्फ साढ़े चार और पंद्रह हज़ार शेयर्स खरीदना है जो इन लोगों ने स्टार्टिंग में डिसाइड किया था कि हम लोग खुद से खरीदेंगे, एक्स्ट्रा इनको खुद खरीदने की जरूरत पड़ी नहीं, ठीक है। तो तुम लोगों को Firm Underwriting का मतलब समझ में आया क्या? Firm Underwriting का मतलब क्या होता है कि जब अंडरराइटर खुद एक कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहता है, not by force by choice, उसकी खुद की मर्जी से वो खरीदना चाहता है, कंपनी में उसको लग रहा है कि प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हैं, उसका खुद का इंटरेस्ट है, ठीक है। अच्छा, एक और एक चीज़, हमको कब पता चलेगा कि Firm Underwriting को माइनस कर देना है? जैसे मैंने इसमें बाहर दिया था ना बारह हज़ार, साढ़े चार हज़ार, पंद्रह हज़ार, हमको कैसे पता चलेगा कि ऐसा माइनस करना है? Because दो टाइप के सम आते हैं ना। हाँ, दो टाइप के सम आते हैं। देखो इसमें ना क्वेश्चन में बोला था when the benefit is given to the और credit is given to the individual writer, तो हम लोग है ना जो Firm Underwriting है ना उसको मार्क्ड एप्लीकेशन की तरह ट्रीट करते हैं और माइनस कर देते हैं, डायरेक्टली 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 माइनस कर देते हैं, ठीक है, रेशियो वेशियो नहीं, डायरेक्टली माइनस कर देते हैं। लेकिन कभी कभी ऐसा होगा, देखो यहाँ पर बोला है ना क्वेश्चन में, when benefit is not given to the और credit is not given to the individual, तो ऐसे केस में ना जो Firm Underwriting है ना उसको हम लोग अनमार्क्ड एप्लीकेशन मानते हैं और अनमार्क्ड एप्लीकेशन को हम लोग रेशियो में बांटते हैं, वो भी कौन सा रेशियो में, ग्रॉस लाइबिलिटी के रेशियो में, ठीक है। तुम लोग को मैं दिखाता हूँ, देखो ये सम किया ना हम लोग ने, इस सम में कहाँ लिखा हुआ था वो, देखो मैंने अंडरलाइन किया है, benefit benefit of firm underwriting is to be given to individual underwriter, ठीक है, ये इसका सोल्यूशन था। ये देखो ये एक और एक सम है, इस सम में है ना देखो ऊपर की सारी चीज़ें मुझे रीड नहीं करनी है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, compute the liability of each underwriter as regard to the number of shares to be taken up. आगे देखो क्या बोला, assuming that benefit of firm underwriting is not given, इस सम में ना not given बोला है, ऊपर वाले में गिवन बोला था, तो मतलब जब इसका सोल्यूशन करेंगे ना तब इसमें Firm Underwriting जब हम लोग माइनस करेंगे ना तो डायरेक्ट डायरेक्ट नहीं माइनस कर देंगे, जो भी अमाउंट जैसे इसमें दिया हुआ है Firm Underwriting का अमाउंट दिया हुआ है बीस, चौदह और दस, तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट नहीं माइनस करेंगे हम लोग। इसमें जब हम लोग माइनस करने जाएंगे ना तो रेशियो में माइनस करेंगे, पता है क्यों? Because ये बीस हज़ार, चौदह हज़ार और दस हज़ार को हम लोग अनमार्क्ड एप्लीकेशन ट्रीट करने वाले हैं, लेकिन वो हम लोग इस समय नहीं करेंगे, वो हम लोग इस वीडियो में नहीं करेंगे, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मुझे लगता है अब आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया आने लगा है। नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना because उसमें हम लोग यही वाला एग्जाम्पल सॉल्व करने वाले हैं, डाउट ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बाय, और अगर आपको पता है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आपको क्या करना है, like and subscribe. Thank you.